हेलो दोस्तों, Paisanomics में आपका स्वागत है और आज की वीडियो में हम सीखेंगे कि Upstox में future trading kaise kare. यस दोस्तों, बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाली है आज की, तो वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की वीडियो को। तो आपके सामने मैंने Upstox का जो है, अ, मोबाइल ऐप लॉगिन किया हुआ है। ये मोबाइल का इंटरफेस है और अभी तक आपने डीमेट और ट्रेडिंग अकाउंट Upstox के साथ ओपन नहीं किया है तो Upstox के साथ अकाउंट ओपन कैसे करें, इसकी लिंक भी मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में मेंशन की है, आप वहां से देख सकते हो और अकाउंट ओपन कर सकते हो। तो चलो, जब हम बात करते हैं फ्यूचर ट्रेडिंग की तो बट ऑब्वियस, अ, ये जो है एक कॉन्ट्रैक्ट होता है, सबसे पहले ये समझ लीजिए। ओके, तो फ्यूचर ट्रेडिंग करते समय आपको जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है वो होती है, अ, ट्रेड करते समय, फ्यूचर ट्रेड करते समय वो होती है margin. ओके, आपको margin भरनी पड़ती है। ओके, और वो जो है मिनिमम 10% से लेके मैक्सिमम 30 टू 40% तक margin आपको देनी पड़ती है। अभी margin मतलब क्या? मतलब इन्वेस्टमेंट अमाउंट, मतलब जो मैं, अ, कोई पर्टिकुलर शेयर्स ले रहा हूँ तो मुझे पूरा पैसा नहीं देना है, मुझे उसका 10 टू 30% ही देना है। और ये जो फ्यूचर होता है इसकी एक्सपायरी भी होती है। जैसे फॉर एग्जांपल मैं अभी आपको निफ्टी का दिखाऊंगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए अभी हम एडिशन करेंगे, तो यहाँ पे मैं निफ्टी का फ्यूचर आपको ऐड करके दिखाता हूँ। आप स्टॉक फ्यूचर में भी ट्रेड कर सकते हो। देखिए F&O ऑप्शन पे आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है, ठीक है। निफ्टी फ्यूचर ये जनवरी की एक्सपायरी मैंने ऐड कर दी है यहाँ पे, ठीक है। तो ये देखिए ऐड हो चुका है और यहाँ पे आपको एक्सपायरी भी दिखाई देगी। ये एक्सपायरी मतलब हर महीने की जो होती है लास्ट गुरुवार, हर महीने के लास्ट गुरुवार को ये एक्सपायरी होता है। ओके, तो उस समय ये कॉन्ट्रैक्ट पूरी तरीके से हो जाता है स्क्वायर ऑफ, आपको ये करना पड़ता है स्क्वायर ऑफ या फिर ऑटोमेटिकली ये स्क्वायर ऑफ हो जाता है। ओके, तो ये पूरी तरीके से चलता है इंडेक्स के ऊपर। तो हमारा जो आज का विषय है उसके ऊपर हम ज़्यादा फोकस करेंगे, जो है फ्यूचर में ट्रेडिंग कैसे करें। तो सबसे पहले आपको जो है, अ, फ्यूचर में ट्रेडिंग करते समय इसकी जो रिक्वायरमेंट है, मतलब margin मनी है, बहुत ज़रूरी है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं इसको बाय, यहाँ पे ये सेम प्लेटफॉर्म यहाँ पे आपको दिखेगा, जैसे कि इसमें ओपन हाई लो क्लोज जो है, upper limit circuit lower circuit limit, volumes आपको दिखेंगे। ओके, यहाँ पे बीड एंड आस्क के रेट दिखेंगे। ओके, और बाय और सेल जो हमने, अ, मतलब ये नॉर्मल विंडो सब जगह सेम होती है। तो यहाँ पे आपको ग्रीन ऑप्शन जो है ये बाय पे एक बार आपको क्लिक कर देना है और इस तरह से आपको इंटरफेस यहाँ पे ये दिखेगा। अभी यहाँ पे जब आपको बाय करना है, ये फ्यूचर बाय कर रहे हो आप, तो बट ऑब्वियस इसका जो होता है दोस्तों ये होती है क्वांटिटी। ओके, एक क्वांटिटी नहीं होती फ्यूचर में, ये लॉट साइज होती है। ओके, तो मिनिमम जो लॉट साइज है आप, अ, कंसिडर कर सकते हो कि 6 लाख से लेके 6 लाख से लेके मैक्सिमम जो है कम से कम 10 से 12 लाख तक ये कॉन्ट्रैक्ट जो होता है। ठीक है, ये कॉन्ट्रैक्ट का वैल्यूएशन होता है दोस्तों, इतना बड़ा कॉन्ट्रैक्ट वैल्यू होता है।
ओके, तो इसका margin भी आपको देना पड़ता है। तो मिनिमम हो सकता है यहाँ पे आपको इसका दस टका जो है साठ हज़ार भी margin लगेगा। अगर बड़ा कॉन्ट्रैक्ट है तो एक लाख बीस हज़ार भी वहाँ पे margin आपको भरना पड़ता है। तो सबसे पहले जब आप फ्यूचर में ट्रेडिंग करना चाहते हो तो इतना ध्यान में रखिए कि आपके अकाउंट में उतना margin अवेलेबल होना चाहिए। ओके, अभी इसमें जो ऑप्शन दिया है, खास करके जब मुझे अगर फ्यूचर बाय करना है अभी निफ्टी का, तो यहाँ पे मुझे ऑप्शन दिया गया है कि आपको जो ऑर्डर टाइप है, ओके, वो नॉर्मल आप, आप मार्केट भी कर सकते हो, लिमिट भी कर सकते हो। और ये जो प्रोडक्ट टाइप है ये डिलीवरी एंड इंट्राडे दिया हुआ है, ठीक है। तो अभी इसमें डिलीवरी मतलब क्या? तो डिलीवरी मतलब जैसे हम इक्विटी में बाय करते हैं वैसे डिलीवरी नहीं होता है। डिलीवरी मतलब आप इसको होल्ड कर सकते हो। ओके, यहाँ पे इसका मीनिंग अलग है दोस्तों। ये डिलीवरी मतलब होता है कि you can hold the the future, you can hold future till expiry. ये टिल एक्सपायरी तक आप इसको होल्ड कर सकते हो, ठीक है। तो जब तक आप इसको मतलब जैसे अभी आप देख रहे हो ट्वेंटी जनवरी को एक्सपायरी है, तो आप वहाँ पे इसको होल्ड कर सकते हो। और अलग अलग एक्सपायरी भी है, हर महीने की एक्सपायरी अलग अलग है। ओके, जैसे अगर हम यहाँ पे आ, मैं आपको कॉन्ट्रैक्ट में वापस ऐड करके दिखाता हूँ, जो अलग अलग इनके कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं, अलग अलग एक्सपायरीज होती है दोस्तों। तो ये देखिए निफ्टी यहाँ पे वापस मैं टाइप करूँगा, हर महीने का लास्ट थर्सडे होता है। तो यहाँ पे देखिए अट्ठाईस जनवरी को एक्सपायरी है, पच्चीस फरवरी को एक्सपायरी है, पच्चीस मार्च को है। तो मैक्सिमम तीन महीने के कॉन्ट्रैक्ट अवेलेबल होते हैं। और जैसे ही जब लास्ट वीक होता है एक्सपायरी का, अब जब अट्ठाईस जनवरी का जब एक लास्ट वीक रहेगा तो वापस ये अप्रैल का कॉन्ट्रैक्ट भी यहाँ पे एडिशन हो जाता है। ओके, तो इस तरीके से ये फ्यूचर वर्क करता है। तो यहाँ पे जब बाय करना है तो आपको क्लिक करना है यहाँ पे। ओके, उसके बाद ये डिटेल्स इसकी अपडेट होगी, जो भी इसके डेली प्राइस रेंज है, ओपन हाई लो क्लोज जो है, ठीक है। आपको बाय पे क्लिक करना है, ठीक है। और जैसे बाय पे क्लिक करेंगे फिर आपको ये कंफर्म करना है कि आप इंट्राडे ट्रेड कर रहे हो। जैसे अगर मैं इसको बाय करने के लिए रखता हूँ एक लॉट और मुझे लिमिट ऑर्डर रखना है तो फोर्टीन थाउजेंड सेवन हंड्रेड में अगर मैं इसको बाय करना चाहता हूँ और मैं इसको होल्ड करना है मुझे, ठीक है, तो इसको आपको रिव्यू में क्लिक कर देना है। रिव्यू में ये आ, ओके क्वांटिटी मुझे मेंशन करना है यहाँ पे सेवेंटी फाइव, ठीक है, और इसको रिव्यू कर देना है। तो यहाँ पे देखिए आप ले रहे हो फ्यूचर की कॉन्ट्रैक्ट और यहाँ पे जो है पोजीशन आपको लगेगी पूरी तरीके से, मतलब आप होल्ड कर रहे हो, पोजीशन मतलब आप होल्डिंग में कर रहे हो कि आप एक्सपायरी तक पोजीशन होल्ड करना चाहते हो, ठीक है। तो बस यहाँ पे आपको बाय पे क्लिक कर देना है। तो फिलहाल उतना margin जो है मेरे इसमें अवेलेबल नहीं है, लेकिन मैं आपको ये दिखाना चाहता हूँ कि यहाँ पे रिक्वायर्ड margin कितना है एक फ्यूचर ट्रेड करने के लिए। तो देखिए one lakh sixty two thousand, one lakh sixty two thousand eight hundred का इतना फ्यूचर यहाँ पे ज़रूरी होता है, मतलब margin ज़रूरी होता है। तो यहाँ पे जो निफ्टी फ्यूचर है उसकी margin है one lakh sixty two thousand, यहाँ पे रिक्वायरमेंट है उस one lakh sixty three thousand. वैसी हर फ्यूचर की वहाँ पे margin लगेगी।
और इस तरह से क्या आप, आपको ऑर्डर प्लेस करना है। जैसे बाय का भी हमने ऑर्डर प्लेस किया, वैसे आप इसको शॉर्ट सेल भी कर सकते हो। ये दोस्तों, ये एक ब्यूटी होती है फ्यूचर ट्रेडिंग की कि जहाँ पे आप मंदी कर सकते हो। जब अगर आपको लगता है कि इंडेक्स से नीचे गिरने वाला है तो आप क्या कर सकते हो, मैक्सिमम आप इक्विटी जो है आपकी डिलीवरी सेल आउट कर सकते हो, होल्डिंग सेल कर सकते हो। लेकिन अगर आपको सेल करके, मतलब सेल करके ऊपर के रेट में नीचे अगर बाय करना है और आपको पोजीशन होल्ड करनी है, ओके, तो ये जो सेल पोजीशन अगर आपको होल्ड करनी है तो इसके लिए आपको फ्यूचर का ही सहारा लेना पड़ेगा। इसलिए फ्यूचर को जो है हेजिंग प्रोजेक्ट जो है करके यूज़ किया जाता है। जब मार्केट नीचे गिरता है तो आप यहाँ पे निफ्टी जो है बेच के खड़े रह सकते हो, ओके, जिसे शॉर्ट सेलिंग कहते हैं, ओके। तो ये सेलिंग जो है आप ये शॉर्ट करके जा सकते हो कि आपके पास नहीं है लिया हुआ, लेकिन आप इसको बेच में बेच कर जा सकते हो। वैसे ही आप स्टॉक जो है, स्टॉक फ्यूचर भी बेच सकते हो। आपको लगता है कोई स्टॉक नीचे गिरने वाला है, आप उसके फ्यूचर भी सेल आउट कर सकते हो। जैसे मैंने अभी आपको वॉच लिस्ट में ऐड करके दिखाया, वैसे आप यहाँ पे भी जो स्टॉक्स futures है वो स्टॉक्स futures ऐड कर सकते हो। जैसे मैं अभी यहाँ पे F&O में गया और F&O पे अगर मैं, मुझे लगता है कि रिलायंस थोड़ा और करेक्ट होगा, तो देखिए 28 जनवरी का फ्यूचर है, तो यहाँ पे देखेंगे हम, तो ये देखिए फ्यूचर ऐड हो चुका है। मुझे लगता है ये नीचे जाएगा, तो मैं यहाँ पे सेल ऑर्डर करके इसको जो है 28 जनवरी तक सेल करके खड़ा रह सकता हूँ। वहाँ पे कोई मेरा डिलीवरी का वहाँ पे कोई प्रॉब्लम है ही नहीं, ओके। मतलब फ्यूचर का जो बेनिफिट है वो तेजी के साथ मंदी में भी आप ले सकते हो और दोनों साइड आप मुनाफा कमा सकते हो। तो यही एक ब्यूटी होती है फ्यूचर ट्रेडिंग की। तो इस तरीके से आपको Upstox में फ्यूचर में ट्रेडिंग करनी है दोस्तों। सबसे पहले आपको margin जो है वो margin की रिक्वायरमेंट होगी, ठीक है। margin करते दूसरा और जो बेनिफिट होता है, आप यहाँ पे लॉट साइज होती है, ओके, वो आपको ध्यान में रखना है। और तीसरा जो होता है वो होता है एक्सपायरी डेट, ओके। आप जो ले रहे हो कॉन्ट्रैक्ट वो किस दिन एक्सपायर हो रहा है वो आपको पता होना चाहिए। उसके बाद वो कॉन्ट्रैक्ट ऑटोमेटिकली स्क्वायर ऑफ हो जाएगा, तो बेटर है आप उसके पहले ही उसको स्क्वायर ऑफ कर दे या प्रॉफिट बुक करके निकल जाए। तो आज की वीडियो में इतना ही दोस्तों। वीडियो कैसा लगा है प्लीज़ कमेंट बॉक्स में मेंशन करिए, लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब जरूर करिएगा। Thank you so much.